राधे राधे सभी को मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं ये जानकारी लेकर आई हूँ कि हमें किस किस की पूजा करनी चाहिए कार्तिक महीने में और किसकी कहानी सुननी चाहिए और गणेश जी की और तुलसी मैया की कहानी लेकर आई हूँ। आपको एक ही वीडियो में पूरी जानकारी मिल जाएगी और आपको कहानियाँ भी मिल जाएँगी। कार्तिक महीना एक ऐसा महीना है जो पूरी साल में सर्वश्रेष्ठ महीना माना जाता है, क्योंकि ये विष्णु भगवान जी को अति प्रिय महीना होता है कार्तिक महीना, जिसमें तुलसी जी की पूजा करना अति आवश्यक होता है। तुलसी जी की पूजा नियमबद्ध करनी होती है, सुबह शाम दी का दीपक भी जलाना होता है। स्नान आदि से सुबह निवृत्त होने के बाद हमें सबसे पहले सूर्य भगवान को जल अर्पण करते हैं। उसके बाद हम तुलसी मैया को जल अर्पण करते हैं। तुलसी मैया को जल अर्पण करने के बाद हमें हल्दी का, रोली का या सिंदूर का तिलक लगाना चाहिए। हल्दी का इस महीने में तिलक लगाना अति आवश्यक होता है, क्योंकि यह महीना विष्णु भगवान जी को अति प्रिय होता है और पीली चीज़ें विष्णु भगवान को अधिक पसंद है, इसलिए हमें हल्दी का तिलक अवश्य लगाना चाहिए। चंदन का तिलक नहीं लगाते हम, तुलसी मैया सुहागिन है तो इसमें चंदन का तिलक नहीं लगाया जाता है। आज हमें गणेश जी की कहानी सबसे पहले सुननी चाहिए, उसके बाद हमें तुलसी मैया की जो भी बार होता है उसके बाद हम उस बार की कहानी सुनते हैं। उसके पश्चात तुलसी मैया की एक या दो कहानी सुनने के बाद हम उसके बार की सुनते हैं, जो मंगलवार, सोमवार जो भी बार होता है उसकी भी कहानी हम सुनते हैं। गणेश जी की कहानी एक बुढ़िया माई थी जो डेली मिट्टी के, रोजाना मिट्टी के गणेश जी बनाती थी और गल जाते थे। वहीं पास में एक सेठ का मकान बन रहा था, तो बुढ़िया ने सोचा क्यों न इन मिस्त्रियों से गणेश जी बनवा लिए जाएं जिससे मेरे गणेश जी डेली ना गलें। बुढ़िया बोली पत्थर का गणेश बना दो। मिस्त्री बोले जितने हम तेरा पत्थर का गणेश बनाएंगे उतने में हम अपनी दीवार चिन लेंगे। बुढ़िया बोली राम कहे तुम्हारी दीवार टेढ़ी हो जाए। अब उनकी दीवार टेढ़ी हो गई, वो चिने और गिर जाए, चिने और गिर जाए, इस तरह करते करते शाम हो गई। शाम को सेठ आया, उसने कहा आज कुछ भी नहीं किया। वो कहने लगे एक बुढ़िया आई थी, वो कह रही थी मेरा पत्थर का गणेश बना दो, तो हमने नहीं बनाया। उसने कहा तुम्हारी दीवार टेढ़ी हो जाए, तब से दीवार सीधी नहीं हो रही है, बनाते हैं और गिर जाती है। सेठ ने बुढ़िया को बुलाया। सेठ ने कहा हम तेरी दीवार तेरे सोने के गणेश जी बना देंगे, हमारी दीवार सीधी कर दो। सेठ ने बुढ़िया को सोने का गणेश बना के दिया। सेठ की दीवार सीधी हो गई। जैसे सेठ की दीवार सीधी वैसे ही सबकी मनोकामना पूर्ण करें गणेश जी महाराज। बोलो गणेश जी महाराज की जय। मैं आपके लिए तुलसी मैया की कहानी भी लेकर आई हूँ जो कार्तिक महीने में अवश्य सुनी जाती है। और तुलसी मैया को सुबह शाम नियम से दीपक अवश्य जलाना चाहिए। तुलसी मैया की कहानी। तुलसी माता की कहानी। कार्तिक महीने में एक बुढ़िया माई थी जो जो भी कार्तिक महीने वाली नहाने वाली आती थी उनको देखती रहती थी, वो कहानी वगैरह सुनती तो उनकी कहानियाँ भी सुनती। जब वो चली जाती तो तुलसी मैया से बुढ़िया माई बोलती थी, तुलसी माता सच की दाता, तेरा बेड़ला सींचती हूँ, मुझे बहू दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठी मीठी घास दे, बैकुंठ में बास दे, चटक की चाल दे, पटक की मौत दे, चंदन का काट दे, रानी सा राज दे, दाल भात का भोजन दे, ग्यारस की मौत दे, किशन जी का कंधा दे। तब तुलसी माता यह सुनकर सूखने लगी तो भगवान ने पूछा, ये तुलसी मैया तुम क्यों सूख रही हो? तुलसी माता ने कहा, एक बुढ़िया रोज आती है और यही बात कह के चली जाती है, मैं सब बात तो पूरा कर दूंगी लेकिन कृष्ण जी का कंधा कहाँ से लाऊंगी? तो भगवान बोले, जब वो मरेगी तो मैं अपने कंधा दे आऊंगा, तो बुढ़िया माई से कह देना। जब बुढ़िया माई मर गई, सब लोग आ गए। जब माई को ले जाने लगे तो वह किसी से ना उठी। तब भगवान एक बारह बरस के बालक का रूप धारण करके आए। बालक ने कहा, मैं कान में एक बात कहूँगा तो बुढ़िया माई उठ जाएगी। बालक ने कान में कहा, बुढ़िया माई मन की मिनकाल ले, पीताम्बर की धोती ले, मीठा मीठा घास ले, बैकुंठ का बास ले, चटक की चाल ले, पटक की मौत ले, किशन जी का कंधा ले। यह सुनकर बुढ़िया माई हल्की हो गई। भगवान ने कंधा दिया और बुढ़िया माई को मुक्ति मिल गई। जैसे तुलसी मैया की कृपा बुढ़िया माई पर हुई, वैसे ही सब पे बनी रहे। बोलो विष्णु भगवान की जय, तुलसी मैया की जय। राधे राधे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना। राधे राधे।